नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहदे महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जिहाँ आईए आज हम सभी जानते हैं जॉन डिस के बारे में यानि कि पीलिया रोग को दूर करने के घरेलू उपायों के बारे में जिस व्यक्ति की आँखें त्वचा, नक, मुह, इत्यादी, हल्दी की भाती पीले हो जाएं, मुत्र भी पीले रंका आए, शरीर में शिथिलता और क 29 से 100 डिग्री फारेनहाइट तक रहता है, रोगी की नाड़ी मंद और शिन्ड हो जाती है, यह रोग पित यानि कि बाइल की अधिकता से एवं बाहरी करनों जैसे की प्रदोशित, पानी एवं खादे पदार्थों के सेवन से होता है, इस रोग से गरस्त रोगी को भूख नहीं लगती है, मुख का स्वाद करवा अथवा बे स्वाद रहता है, मुख सुखना, मिचली होना, पेटफूलना, गैस बनना, कई बार शरीर में खुजली होना, हाथ पैरों में तूटन या हरफुटन तथा दिन प्रती दिन कमजोरी बरते जाना इत्यादी लक्षन होते हैं, जिन पिलिया में चकर आना, भायानक खुजली, विशेशकर, रात में सिरदर्द, स्मृति हिंता, उत्साह नाश, निंद में कमी, पित खुन में मिलकर के रक्त को विशाक्त करना, यकृत और प्लिया का बढ़ना, या कड़ा पर जाना, इत्यादी मुखे लक्षन होते हैं, आईए, इसके इलाज के भारे में अब जानते हैं, पिलिया प्लेग तथा गर्मी के ज्वर में इमली का पानी पीना लाफ दायक होता है, पिलिया एम तिली रोग में प्रती दिन पपीता खाने से भी आपको लाफ मिलता है, नारंगी के रस का सेवन या आलू बुखार खाना भी पिलिया रोग में लाफ कारी होता है, टमाटर के रस का एक ग्लास प्रती दिन सेवन करने से पिलिया रोग दूर हो जाता है, गाजर का रस, गाजर का सूप, अथवा गाजर का गर्म काढ़ा सेवन करना भी पिलिया रोग में लाफ कारी है, फूल गोवी का रस पी इस प्रकार से हर रोज एक प्याज सुबह शाम खाने से पिलिया रोग नश्ट होता है। इसका रस निचोड़कर थोड़ी सी मिश्री मिला करके पियें। यह यक्रित और पिलिया में परमलावकारी है। पिलिया ठीक होने का प्रमार मिल जाता है। का सत्तु खाकर उपर से गन्ने का रस पियें। एक सपता हमें पिलिया रोग ठीक हो जाता है। गन्ना चूसना भी लाफ प्रद होता है। 12 ग्राम सोठ गुड के साथ लेने से पिलिया सूजन और बावासीर का रोग दूर हो जाता है। सोठ सुखाई हुई अद्रक को कहते हैं इस बात का ध्यान रखे। हर रोज तीन बार एक एक चमच शहद को पानी के ग्लास में मिला करके पिलाने से लाव होता है। रक्त की कमी में दिन में पंद्रह बार शहद पिलाएं लाफ प्रद है। कुटकी का महिन चुन चार रती दो बार मधु से देना लावकारी है। आवला स्वरस दो तोला दो बार मधु से सेवन कराएं। पुनर नर्वा का रष एक तोला दिन में दो बार सेवन कराएं लाव होगा। कुमारी आवस पुनर नर्वा रिष्ट दस-दस मिलीलिटर दो बार भोजन के बाद जल से सेवन कराना भी लावकारी होता है। हरड बहेडा, आउला, गिलोई, कुटकी, निम की छाल, चिरायता और वासा मूल इन समस्त द्रव्यों को अलग-अलग अच्छी तरह चून बना करके बराबर मातरा में मिला करके सुरक्षित रख लें, इसको 12 ग्राम की मातरा में 250 मिली लिटर जल में, कांच अथवा मिट्ट के बरतन में प्रातहकाल डाल करके किसी पात्र से ढख कर रख दें, शाम के समय किसी साफ कपड़े से उक्त जल को छान कर, इसमें मिश्री, चीनी, ग्लुकोज, या मधुमें से कोई एक वस्तू, इक्छा के अनुसार डाल कर पीएं, पुनह शाम के समय इसी प्रकार और शध कराया जा सकता है, कुमारी आसव बालकों को दो चमच से चार चमच तक दो बार जल में मिला करके भोजन के बाद सेवन कराना भी लाफ दायक होता है, जिहां दोस्तों, तो ये वो ऐसी जानकारी थी, जिसके सहारे आप पीलिया रोग से छुटकारा पा सकते हैं, बस कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होता है, कि पानी परियाप्त मातरा में जरूर पीए जब भी पीलिया हो जाए तो इस बात का आपको खासा खयाल रखना बहत जरूरी हो जाता है, तभी आप सुरक्षित रह सकते हैं, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए, अगले एप